नमस्कार, thebossnews देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ सरफराज आलम। सहरसा जिले के बैजनाथपुर पुलिस क्षेत्र अंतर्गत जो vastu vihar कॉम्प्लेक्स में रह रही महिला professor दीप्ति प्रसाद पिछले 17 दिनों से गायब है। उनका सुराग अब तक नहीं मिला है। गायब महिला शहर के आरएम collage में mahila professor थी और ऐसे में वे घर से प्रतिदिन के लिए वे collage के लिए निकली थी, लेकिन घर से निकलने के बाद वे घर अपने घर वापस नहीं पहुंची, जिसके बाद 17 दिन बीत जाने के बावजूद, बावजूद अब तक उनका कोई सुराग नहीं मिला है। जिसके बाद उनके जो परिवार के लोग हैं वो काफ़ी चिंता है, उन्हें डर सता रहा है कि उनके साथ कहीं अनहोनी ना हो जाए। यह तस्वीर देखिए आप, ये तस्वीर vastu vihar कॉम्प्लेक्स में है जहां जो mahila professor है वो रह रही थी और ऐसे में जो उनकी गायब है वो 17 दिन हो जाने के बावजूद भी जो, अ, सुराग है वो अब तक नहीं मिली है। जो इनके पुत्र है उन्होंने इसकी शिकायत स्थानीय थाने में की, थाने में, अ, करने के बाद वरीय अधिकारी से भी बातचीत हुई की, लेकिन अब तक जो सुराग मिलनी चाहिए वो सुराग नहीं मिली है। जिसके बाद जो इनके परिवार के जो लोग हैं वो डरे सहमे में है, उनको डर सता रही है कि कहीं उनके साथ कुछ अनहोनी ना हो जाए। पहले जो उनके पुत्र है वो क्या कुछ कह रहे हैं पहले वो आप सुने।
जो कि आरएम collage सहरसा में assitance professor हैं बीएड डिपार्टमेंट की, वो आज सत्रह दिन होने को आया और अभी तक वो लापता हैं। लास्ट उनको सीसीटीवी कैमरा में कैप्चर किया गया था जो घर पे ही इंस्टॉल्ड है, जो कि vastu vihar सहरसा है हमारा आवास। और ये 22 तारीख को आठ बज के इकतीस मिनट पे उन्होंने घर छोड़ा था, घर से निकली थी और collage के लिए। उसके बाद से उनका कोई ट्रेस नहीं है। हमने अगले दिन ही पुलिस में आवेदन दे दिया था, गुमशुदगी का रिपोर्ट कराया था। उसके बाद से उनका कॉल भी ट्रेस किया गया। कॉल ट्रेस करने से पता चला कि उनका जो फ़ोन का टावर का लोकेशन था वो खगड़िया के आसपास के एरियाज़ का आया है, जबकि हमारा खगड़िया में आ, हमारे कोई भी रिलेटिव्स रहते नहीं हैं, कोई भी आ, जानकार भी आदमी नहीं रहते हैं वहाँ पे हमारे। हमने अपने सारे रिलेटिव से भी पूछने की, पता करने की कोशिश करी, वो लोग भी परेशान हो गए हैं, वो लोग भी अब अलग-अलग जगह पता कर रहे हैं, पर कहीं से भी कोई खबर नहीं है।
अब तक पुलिस के द्वारा क्या कार्रवाई की गई है? आपके आवेदन पर क्या कार्रवाई हुई अब तक?
पुलिस ने पहले तो कॉल रिकॉर्ड्स कोशिश किया उस निकालने का, फिर उन उन्होंने आईएमईआई नंबर ट्रैक करने की कोशिश की, पर उससे भी कोई सफलता नहीं मिली। और कॉल रिकॉर्ड के बेसिस पे भी जो जगह थी लोकेशन में, वो सब में भी जाके पूछताछ करी पुलिस ने, मेरे साथ मैं भी गया था साथ में, पर वहाँ से भी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिली है।
क्या लग रहा है आपको?
मुझे कुछ अब अब सत्रह दिन हो चुके हैं, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है कि क्या हो सकता है। बस यही रिक्वेस्ट रहेगी कि पुलिस हर एंगल के बारे में सोचे। किडनैपिंग भी हो सकती है, कुछ अनफॉर्चुनेट भी हो सकता है, लेकिन हर एंगल को पुलिस कंसिडर करे तभी शायद इस पे कुछ।
किस collage में
आर एम college Saharsa में मेरी माँ assitance professor थी।
कहीं ना कहीं आपको शंका बना हुआ कि मेरे माँ के साथ कुछ हो हो ना गया हो।
सत्रह दिन होने पे अब तो पक्का ऐसा लग रहा है कि ये भी चांसेस है कि कुछ हो सकता है, हो गया हो। और
किसी से आपकी कोई दुश्मनी या कुछ भी?
मुझे जितना पता है एक भी दुश्मनी या एक भी दुश्मन हमारा नहीं है, दोनों मेरे माता पिता दोनों शिक्षक हैं, तो दुश्मनी का सवाल ही नहीं उठता है।
ऐसा नहीं लग रहा कहीं ना कहीं पुलिस की लापरवाही है ये आपकी माँ को नहीं खोज पाए आप तक सत्रह दिन हो।
सत्रह दिन हो गए हैं, मैं लापरवाही शब्द का प्रयोग नहीं करूंगा, पर आ, मैं निराश ज़रूर हूं क्योंकि सत्रह दिन बाद अभी भी कोई भी इंफॉर्मेशन मुझे नहीं मिली है, कोई भी अपडेट नहीं मिली है जिससे कि मुझे थोड़ा सा भी सुकून महसूस हो। खाना हमारे घर में नहीं बन पा रहा है, किसी तरह जी रहे हैं, दो हफ्ते से ऊपर हो गया, मैं भी अब जॉब छोड़ के बैठा हूँ यहाँ पे। और सो रात पुलिस से बस वही विनती करूँगा, गुहार लगाऊंगा कि पुलिस इसको इस पे और ज़ोर लगाए और प्रेशर बनाए, जहाँ पे भी जो हो सकता है पुलिस करे, लेकिन किसी तरह से मेरी माँ को वापस।
पुलिस से क्या कहेंगे आप?
आपने सुना क्या कुछ जो उनके पुत्र है वो क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं, पुलिस से न्याय की गुहार लगा रहे हैं, कह रहे हैं कि पुलिस हमारी मदद करे। 17 दिन बीत गए हैं, उनकी गायब हो, वे गायब है और उसके बाद जो अब तक सुराग है वो नहीं मिली है। उनका लास्ट लोकेशन जो है वो खगड़िया ज़िले में बताया गया है। हालांकि जो इनके जो परिवार है अपने स्तर से भी जब खोजबीन है वो लगातार जारी है और पुलिस से भी मदद की गुहार लगा रहे हैं, कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, खोजबीन की जो बातें हैं वो करते हुए नज़र आ रहे हैं। काफ़ी डरे समय में जो उनके परिवार है वो नज़र आ रहे हैं। तो अब देखने वाली बात ये होगी कि 17 दिन बीत गए हैं, उसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। आगे क्या कुछ कार्रवाई देखने को मिलती है।